Good day to all of you! पिछली कक्षा में आप सभी ने Rectangle Tool के बारे में सीखा था Rectangle Tool के मदद से आप सभी ने अलग-अलग प्रकार के चित्र भी बनाये थे और Color Box 1 और Color Box 2 में क्या अंतर होता है इसके बारे में भी सीखा था क्योंकि आप सभी Paint के बारे में सीख रहे हैं जिससे दो Module में बाटा गया है Paint Module 1 और Paint Module 2 तो अभी आप Module 1 सीख रहे हैं जैसे ही हम Next Week में पहुँचेंगे तब आपका टेस्ट होगा कि आप सभी ने Module 1 में जो भी सीखा है वह याद है या नहीं टेस्ट को लेकर अगर किसको कोई भी समस्या है तो बूच सकते हैं आईए अब सब जाने की आज की कख्सा में क्या सीखना है आईए वीडियो को देखकर अब सीखते हैं कि Paint के फाइल को Open कैसे करते हैं सामने वीडियो में दिखाया जा रहा है है कि आपको अपने पॉइंटर को Start बटन पे लेकर आना है आप अपने पॉइंटर को Touchpad या Mouse के द्वारा Start बटन पे लेकर आएं और फिर याँ पे Left बटन को क्लिक करें जिससे की एक Box ओपन हो जाएगा इस Box के अंदर आपको All Program लिखे हुए Option पे अपने पॉइंटर को लाना है और फिर याँ पे क्लिक करना है इस Box के अंदर आपको Eso Series लिखे हुए Option पे क्लिक करना है इस Box के अंदर आपको Paint लिखे हुए Option को ढूड़ना है और वहाँ पर अपने पॉइंटर को ले जाकर Left बटन क्लिक कर देना है जिससे की आपकी Paint की फाइल ओपन हो जाएगी आज की कक्षा में आप सभी Rectangle Tool की मदद से अलग-अलग ड्रोइंग बनाएंगे ये ड्रोइंग होंगी Face, दूसरा Building और Car, तीसरा Rocket दिये गैची त्रुक को बनाने के लिए सबसे पहले आप सभी को Rectangle Tool को Select करना होगा फिर आप Color 1 और Color 2 में Same Color को Select करेंगे अब आप सब को Fill में जाकर Solid Color को Select करना है उसके बाद एक Box अपने Seat पर Drag करेंगे फिर आप सब को Color 1 और Color 2 में Black Color Select करके फिर उसी Box में Eyes बनाएंगे अब दोनों Color Box में Red Color करें और फिर Lips बनाएं इस परकार से आप सभी इस चीतर को बना लेंगे Rectangle Tool को Select करें Color 1 को Select करें फिर दूसरा Color Select करें Color 2 को Select करें उसमें भी Same Color लें Fill में जाकर Solid Color अब ऐसे अपने सीट पर Rectangle को ड्रैक करें फिर Color 1 को Select करें उसको Change करें Color 2 को भी Change करें Same Color लें फिर यहां पर एक Rectangle को ड्रैक करें फिर ऐसे दूसरे Rectangle को ड्रैक करें Color 2 को वाइट करें जा उसमें रेड कलर ले लें फिर Color 1 में भी रेड कलर ले ले यहां पर ऐसे Smile को ड्रैक करें अब लाइन टूल को Select करें Color 2 को वाइट करें Color 1 में ब्लैक कलर ले फिर इसे ऐसे ड्रैक कर दें फिर यहां पर ऐसे एक और लाइन को ड्रैक करें इस प्रकार से यह पिक्चर आपका बन जाएगा इस चित्र को मिटाने के लिए आप Ctrl A डिलीट का प्रियोग करें दिये गए चित्र को ध्यान से देखें सबसे पहले आप सब एक बॉक्स बना लेंगे जिसमें Color Fill होगा उसके बाद Color को चेंज करके आप Rectangle को ड्रैक करेंगे जिससे आपकी Building बन जाएगी फिर उसके अंदर Color चेंज करकर के Rectangle को ड्रैक करेंगे जिससे की Window बन जाएगी इसके बाद चित्र को देखें और Road, Light और Car को बनाने के लिए आप Line Tool का उप्योग कर सकते हैं अपने Cursor को Rectangle Tool के उपर ले जाएगे और उसे Select करें फिर उसके बाद Color 1 पे Color को चेंज करें फिर Color 2 को सेलेक करें सेम कलर लें फिल पे जाएं इसके बाद सीट पे Cursor को लेकर आएं और ऐसे एक Box ड्रैक करें फिर अब अपने Cursor को Color Palette के अंदर ले जाएं Color देख लें सेम है नहीं है उसके बाद इस Box के अंदर ऐसे एक सीधी लाइन को ड्रैक करें इसे आप Rectangle भी कह सकते हैं Color को चेंज करें दोनों में सेम कलर लें उसके बाद यहाँ पे ऐसे एक Rectangle को ड्रैक करें फिर Color को चेंज करें दोनों Color में सेम कलर लें फिर यहाँ पे ऐसे एक और Rectangle को ड्रैक करें Color को चेंज करें दोनों में सेम कलर लें फिर यहाँ पे एक Rectangle बॉक्स ड्रैक करें ऐसे तोनों कलर को चेंज करें अब यहाँ से ऐसे नीचे के तरफ Rectangle को ड्रैक करें दोनों कलर को चेंज करें दोनों कलर को चेंज करें फिर यहाँ पे ऐसे एक और Rectangle को ऐसे ड्रैक कर लें फिर अब यहाँ पे ऐसे एक सीधी Rectangle को पतला ड्रैक करें फिर अब यहाँ पे सेम ऐसे ही एक और Rectangle को ड्रैक कर लें कै अचारम 15 प्रैक करेंग्यों करें लेङोन को लेंग्यों कि झाल रिर यहाँ पावाँ पीज़त कलर को चेंज करें, यहां पर ऐसे एक छोटा सा बॉक्स बना लें, फिर अब उसके सामने एक और ऐसे, फिर यहां पर यह बीच में, यहां पर ऐसे एक पतला सा, फिर दूसरी तरफ, यहां पर ऐसे, कलर को चेंज कर लें, ऐसे एक बॉक्स को ड्रैग कर लें, फिर ऐसे दूसरी बॉक्स को ड्रैग करें, यहां पर, फिर अब ऐसे, तीसरी बॉक्स को ड्रैग करें, यहां पर ऐसे, चौची बॉक्स को ड्रैग करें, फिर ऐसे एक सीधी रेक्टैंगल को यहां पर ड्रैग कर लें, फिर अब यहां पर ऐसे चोटा सा एक रेक्टैंगल को ड्रैग कर लें, उसके बाद ऐसे यहां पर एक चोटा सा रेक्टैंगल ड्रैग कर लें, फिर यहां पर एक चोटा सा एक रेक्टैंगल को ड्रैग कर लें, तोनों कलर को चेंज करें, सेम कलर लें, यहां पर ऐसे एक चोटा सा एक रेक्टैंगल को ड्रैग करें, फिर उसके सामने ही ऐसे एक और एक्टैंगल को ड्रैग करें, फिर यहां पर छोटा सा एक और एक्टैंगल को ड्रैग करें, फिर यहां पर एक बड़ा सा एक्टैंगल ऐसे ड्रैग कर लें, ऐसे एक और छोटा सा एक्टैंगल को ड्रैग कर लें, फिर यहां पर भी एक और एक्टैंगल को ऐसे ड्रैग कर लें, दोनों कलर को चेंज कर लें, फिर यहां पर ऐसे बॉक्स को ड्रैग कर दें, फिर यहां पर ऐसे फिर कलर को चेंज कर लें, फिर अब यहां पर ऐसे कलर को उसके बाद ऐसे रेक्टैंगल को ड्रैग करें, फिर ऐसे सीधी रेक्टैंगल ड्रैग करें, फिर ऐसे कलर को चेंज कर लें, यहां पर ऐसे रेक्टैंगल को ड्रैग करें, कोसिस करें कि लाइन यहां रेक्टैंगल टूल आपका बराबर ड्रैग हो, फिर उसके साथ में ही दूसरी रेक्टैंगल को ऐसे ड्रैग करें, कलर को चेंज करें, फिर यहां पर ऐसे एक और रेक्टैंगल को ड्रैग करें, फिर अब दूसरे रेक्टैंगल यहां पर ऐसे ड्रैग करें, कलर को चेंज करें, ऐसे रेक्टैंगल को ड्रैग करें, फिर ऐसे एक और रेक्टैंगल को ड्रैग करें, जैसे कि मैंने बताया कि रेक्टैंगल बराबर होनी चीए, फिर कलर को चेंज करें, दोनों कलर सेम लें, फिर यहां पर ऐसे एक रेक्टैंगल को ड्रैग करें, उसके बाद फिर एक और रेक्टैंगल को ड्रैग करें, कलर को चेंज करें, ऐसे एक और रेक्टैंगल को ड्रैग करें, कलर को चेंज करें, ऐसे बॉक्स ड्रैग करें, कलर वन में ब्लैक कलर रखें, या चाहे आप जो चाहें चेंज कर सकते हैं, पर ऐसे आपको कलर वन में अलग, कलर टू में अलग और उसके बाद ऐसे रेक्टैंगल को ड्रैग करना है, फिर आप लाइन टूल को सेलेक करना है, और बीच में ऐसे सीधी लाइन को ड्रैग कर देना है, कर दो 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 क कि दोनों कलर को चेंज करें कि रेक्टेंगल टूल को सेलेक्ट करें ऐसे रेक्टेंगल को ड्रैग करें फिर कलर को चेंज कर ले रेक्टेंगल को ड्रैग करें फिर दूसरा रेक्टेंगल को ड्रैग करें फिर दूसरा रेक्टेंगल यहां पर ऐसे सीधी लाइन या रेक्टेंगल फिर दूसरा रेक्टेंगल फिर यह ऐसे तीसरा फिर यहां पर छोटा सा बॉक्स फिर यहां पर बॉक्स फिर ऐसे एक और बॉक्स कलर को चैंज करें दोनों कलर में सेम कलर लें ऐसे रेक्टेंगल को ड्रैग करें फिर दूसरा रेक्टेंगल ऐसे तीसरा दोनों कलर में सेम कलर लें फिर यहां पर ऐसे एक बड़ा सा रेक्टेंगल को ड्रैग कर दें लाइन टूल को स्लेक करें कलर वन को चैंज करें अब यहां पर अपने करसर को रखें और ऐसे लाइन को खीचें फिर अब ऐसे दूसरी लाइन को यहां पर फिर उसके बाद से नीचे के तरफ फिर ऐसे यह लाइन उसके बाद उपर के तरफ ऐसे फिर ऐसे उसके बाद कलर वन कलर टू दोनों को चैंज करें रेक्टेंगल टूल को स्लेक करें फिल में जाए सॉलिट कलर लें आसे एक रेक्टेंगल को ड्रेक्ट करें फिर अब एक और रेक्टेंगल को ड्रेक्ट करें कलर टू को चैंज करें फिर कलर वन को भी चैंज करें ऐसे एक बाक्स को ड्रेक्ट करें फिल से नो फिल लें उसके बाद ऐसे एक बॉक्स को ड्रेक्ट करें फिर कलर वन में ब्लैक कलर लें कलर टू में भी ब्लैक कलर फिल पे जाके सॉलिड कलर उसके बाद यहां पे एक बॉक्स को ड्रेक्ट करें फिर दूसरे बॉक्स को ऐसे ड्रेक्ट करें फिर ऐसे कलर टू को वाइट करें कलर वन को सेलेक्ट करें कलर चेंज करें लाइन टूल को सेलेक्ट करें ऐसे एक लाइन को खीचें फिर ऐसे दूसरी लाइन को ड्रेक्ट करें फिर ऐसे सीधी एक लाइन को ड्रेक्ट करें कलर वन कलर टू दोनों को चेंज करें रेक्टेंगल टूल को सेलेक्ट करें फिल में जाके सॉलिड कलर लें और यहां पर ऐसे एक चोटा सा रेक्टेंगल को ड्रेक्ट कर दें ऐसे कलर वन को ब्लेक रखें कलर टू को वाइट रखें फिल में जाके सॉलिड कलर फिर यहां पर ऐसे एक रेक्टेंगल को ड्रेक्ट करें इस तरह से यह पिक्चर आपकी बन जाएगी इस चीतर को मिटाने के लिए आप कंट्रोल A डिलीट का प्रियोक करें आज की कक्षा का आखरी चीतर रॉकेट का है यह चीतर आप सभी को बीडियो की मदद से बनाए रॉकेट को बनाने के लिए आप लाइन टूल की मदद से बना सकते हैं रेक्टेंगल टूल को सेलेक करें, कलर 1 में ब्लैक कलर, कलर 2 में रेड कलर, फिल पे जाके सॉलिड कलर, और ऐसे एक बॉक्स को ड्रैग करें, कलर 2 को सेलेक करें, कलर चेंज करें, जहां पर ऐसे एक बॉक्स को बनाएं, कलर 2 को चेंज करें, फिर ऐसे एक और बॉक्स को बनाएं, कलर 2 को चेंज करें, फिर यहां पर एक बॉक्स को बनाएं, इस प्रकार से, कलर 2 को वाइट करें, बीच में ऐसे एक बॉक्स को बनाएं, कलर 1 को ब्लैक करें, लाइन टूल को सेलेक करें, अब बीच में ऐसे लाइन को ड्रैक करें, खेरा से बीच में एक लाइन को खीचें, उसके बाद ऐसे दोसरी लाइन को खीचें, फिर ऐसे बीच में तीसरी लाइन को खीचें, फिर ऐसे चौथी लाइन को खीचें, फिर ऐसे पाचवी लाइन को खीचें, फिर ऐसे चौथी लाइन को खीचें, फिर ऐसे साथवी लाइन को खीचें, प्रेशे आठवी लाइन को खीचे पिर एक और लाइन को खीचे पिर एक और लाइन को खीचे पिर यहां से यहां तक एक लाइन को ड्रेक करें उसके बाद ऐसे दूसरी लाइन को खीचे फिर यहां पैसे एक लाइन को खीचे फिर उपर के तरफ लाइन को लेकर जाएं फिर यहां पर ऐसे एक और लाइन को ड्रेक करें फिर ऐसे दूसरी लाइन को ड्रेक करें फिर यहां से एक लाइन को खीचे फिर यहां से ऐसे एक लाइन को ड्रेक करें फिर यहां से फिर उसके बाद ऐसे एक लाइन को लेकर आएं फिर यहां से एक लाइन को लेकर आएं फिर उसके बाद ऐसे फिर यहां से ऐसे कलर को चेंज करें फिल भी कलर को स्लेक करें यहां पर कलर फिल करें यहां पर फिर दूसरा कलर लें आगे यहां पर फिल कर दें फिर कलर को चेंज करें, यहां पे, फिर यहां पे, फिर यहां पे, फिर यहां पे, फिर यहां पे, ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ऐसे कलर को भर दें, इस तरह से आपका रोकेट बन जाएगा, आइए अब सीखते हैं कि file को close कैसे करते हैं Paint की file को close करने के लिए आप अपने cursor को close button पे जो कि उपर tiny side कोने में है यहाँ पर लेकर आए जैसे ही आप अपने pointer को यहाँ पर लाएंगे close लिखा हुआ एक box आएगा उस पर close करें और फिर आपके page पर ऐसा box आएगा जिसमें कि तीन option दिये गया है save, don't save, cancel क्योंकि आपको इस file को save नहीं करना है इसलिए आप don't save पर click कर दें जिसे कि आपकी paint की file close हो जाएगी जैसे ही आप don't save पर click करेंगे आपका desktop आजाएगा आएए अब सीखते हैं कि हम computer को shutdown कैसे करते हैं आप सभी अपने pointer को start button पर लेकर आए अपने touchpad या mouse के left button को एक बार click करें अब इस box के अंदर आपको shutdown लिखे हुए option को रूड़ना है और वहाँ पर अपने pointer को लेकर जाना है इस shutdown option पर pointer रखने के बाद अपने touchpad या mouse का left button क्लिक कर देना है जिससे कि आपका computer shutdown हो जाएगा यानि कि बंद हो जाएगा आज की कक्सा में आप सभी ने face बनाया building के साथ car road light बनाया और सबसे last में rocket बनाया बनाया थाने कर दो यादा के बनाया